हेलो एवरीवन, वेलकम टू आर चैनल, टार्गेट स्टुडी पॉइंट, मैंने यह पांडे, तो आपको पिछले वीडियो में मैंने मिक्सिंग वाले, मतलब जो ग्रुप्स एक से ज्यादा प्रजेंट होते हैं, तो उनके एक्जांपल मैंने बता दिये थे, इसके बाद ए एक हाइड्रोजन अटा दे और OH लगा दिया जाए, यानि कि अलकोहल ग्रुप लग जाए, तो वो फिनॉल कहलाने लगता है, तो जो मोनो हाइड्रोक्सी डेरिवेटेव होते हैं, बेंजीन के उनको हम फिनॉल कहते हैं, तो और अगर उनका नाम जब हम लिखते हैं, अगर IUPAC नाम लिखते हैं, अगर उसमें डाई हाइड्रोक्सी और ट्राई हाइड्रोक्सी बेंजीन के होते हैं, तो फिर उनकी पोजीशन, मतलब जिस भी पोजीशन पे OH ग्रुप लगा होता है, तो उसको हम डाई और ट्राई ओल लगा के उसको रिप्रेसेंट कर सकते हैं, या तो मैं पहले एक्जामपल देती हूँ, तो आपको और क्लियर हो जाएगा, माल यह दिया हुआ है, यह एक सबसे पहले तो सिंपल फिनॉल बता देती हूँ, कि अगर यह जो सिक्स पोजीशन होती हैं, या फिर्स्ट से, माल अब जिस भी पोजीशन पे OH लगा हुआ है, उस अगर एक OH लगा हुआ है, तो उसको बोलेंगे हम फिनॉल, इसका नाम हो जाएगा, फिनॉल, और अगर यह एक से ज़्यादा जगह पे OH लगे हुए हैं, तो फिर उनका नाम करण हम किस तरीके से करते हैं, वो बताती हूँ, कि अगर माल लिया, लगा हुआ है OH यहाँ पे और लगा हुआ है OH यहाँ पर भी, दो जगह लगा हुआ है, तो फिर हम इसको इस तरीके से काउंट करेंगे, कि यह 1 पोजीशन हो गई, यह 2 पोजीशन हो गई, यह 3, 4, 5, 6, तो इसका नाम हम किस तरीके से लिखेंगे, कि इनके जो पेरेंट हैं, बेंजीन का नाम लिखे सबसे पहले बेंजीन, और जिस पोजीशन पे अलकोहल लगे हुए हैं, तो 1,2 डाई, और इस तरीके से इसका नाम लिख देंगे, या फिर मालिया दिया हुआ है, इस तरीके से दिया हुआ है, तो किसी भी दोनों में से किसी भी एक OH को हम माल लेंगे, वन नमबर पे, कि फॉर एक्जांपल हमने माल लिया, कि ये वन नमबर पे, 2,3,4,5,6, तो क्या करना है, बेंजीन लिखना है सबसे पहले, अगर एक ही अलकोहल लगा हुआ है, तब तो मुसको फिनॉल लिख सकते हैं, लेकिन अगर दो जगे लगा हुआ है, तो बेंजीन, वन कॉमा फोर, डाई, ओल, अब अलकोहल के अलाबा माल लिया, और भी कोई ग्रूप प्रेजेंट है, जैसे फॉर एक्जांपल, ओएच है, और साथ में प्रेजेंट है, यहाँ पे CS3, यानि कि अलकाईल ग्रूप प्रेजेंट है, तो प्रायोर्टी तो हम नम्मरिंग के लिए अलकोहल को ही देंगे, यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो जिस पोजीशन पे लगा हुआ है, अलकाईल ग्रूप यानि कि मिथाई क्योंकि यहाँ पे एक ही अलकोहल है, तो इसलिए सीदे सीदे इसका नाम हम लिख देंगे, फिनॉल, वाल यह दो जगे दिया हुआ है, अगर अलकोहल ग्रूप, यहाँ पे भी दिया है, ओच, यहाँ पे भी दिया हुआ है, ओच, एक दिया हुआ है, CS3, तब इस कंडिशन पे हम इसका नाम किस तरीके से लिखेंगे, सबसे पहले नम्बरिंग दे देते हैं, किसी भी या तो इसको हम वन नम्बर पे माल लेंगे, या इसको माल लेंगे, तो इसको माल लिए हमने, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यहाँ पे लगा हुआ है, तो पोजिशन पे मिथाइल, तो 2 अब यहाँ पे दो जगह लगा हुआ है, अलकोल ग्रूप, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे इसको, बेंजीन, 1, 3, डाई, ओल, यह इसका नाम हो जाएगा, ऐसे ही अगर दिया हुआ है, ओएच लगा हुआ है, साथ में मालिया लगे हुए है, ब्रोमो ग्रूप, अभी एक ग्रूप जो मैं लगा रही हूँ, डिफरेंट डिफरेंट की यहाँ पे अलकोल, सरी, मिथाइल ग्रूप लगा दिया है, ब्रोमो ग्रूप लगा दिया है, कोई भी ग्रूप आप लगा सकते हैं, कोई भी group लगा सकते हैं, और उनी group के हिसाब से उनका nomenclature कर सकते हैं, तो यहाँ पर दिया हुआ है, तो सबसे पहले तो numbering कर लेनी है, 1, 2, 3, इधर से भी कर सकते हैं, तो भी नाम वही आएगा, उधर से भी कर सकते हैं, 5, 6, यह numbering कर ली, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, जिस जिस position पर bromo group लगें हैं, सबसे पहले वो लिफ लेना है, तो 2,6 di bromo, क्योंकि एक ही alcohol group लगा हुआ है, तो इसलिए phenol, नाम हो जाएगा इसका, तो इस तरीके से जो है, इनका नोमेंक्लेचर हम phenol का, नोमेंक्लेचर कर लेते हैं, कि जितने एक जगह लगे हुए हैं, कि एक चलिए और example बता देती हूँ साथ में, एक OH यहाँ दिया हुआ है, एक OH यहाँ दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, 3 OH दिया हुए हैं, तो numbering के दर से भी कर सकते हैं, किसी को भी 1, 2, 3 मान सकते हैं, तो हमने मान लिया, 1, 2, 3, 4, 5, इस तरीके से हमने इनकी numbering कर ली, क्योंकि 3 है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले तो इनके parent का नाम लिखेंगे, benzine, फिर उसके adjust position पे alcohol group लगे हुए हैं, 1 पे लगा हुआ है, 2 पे लगा हुआ है, and 5 पे लगा हुआ है, तो तीन nomenclature, phenol का, तो I hope आपको ये भी clear हो गया होगा, thank you for watching this video